I need an angel to save me from myself, holding my savior. Keep my heart from the shelf. Do you remember?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to Saba G health and beauty tips. Saba G health and beauty tips में एक बार फिर से नए वीडियो में आप तमाम दोस्तों का ढेर सारा खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ आप तमाम दोस्त ठीक ठाक होंगे और अल्लाह पाक के फजल करम से खैरियत के साथ होंगे। आज की वीडियो में आप दोस्तों की रिक्वेस्ट तो थी हाथों को गोरा करने के लिए, लेकिन हमारी पुरानी व्यूअर ने पुराने चैनल से ली गई हमारी रेमेडी से इतने अच्छे रिजल्ट पाए हैं कि उन्होंने स्पेशली ईमेल किया कि इसको दोबारा से अपने न्यू चैनल के ऊपर अपलोड करिए ताकि मेरी दोस्तें बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा सके। और मेरी तरफ से कहिएगा गर्ल्स ये सच में सौ फीसद काम करती है। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं और आप दोस्तों की तरफ से इस रेमेडी को एक बार फिर से शेयर कर लेते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल में हम ऐड करेंगे एक चम्मच अर्क़ गुलाब यानी कि Rose water. उसके बाद हमें चाहिए होगी Green Tea. Green Tea के बैग आपको आसानी से मिल जाते हैं, खुली अगर आपके पास है तो उसका भी इस्तेमाल किया जा सकता है। एक टी बैग को आप इसके अंदर डिप करेंगे और डिप करके या तो आप इसे आधे घंटे के लिए छोड़ दीजिए या फिर पंद्रह सेकंड के लिए माइक्रोवेव में इसको रखिए, गर्म कीजिए, सारा असर इस पानी के अंदर Rose water के अंदर आ जाएगा। अब हमने टी बैग को इसके अंदर से निकाल देना है और इस पानी में बाकी की चीज़ें हम ऐड करेंगे। हमें चाहिए होगा Castor oil आधा टी स्पून। जब मैं इसको ऐड कर रही थी तो उस दौरान में कैमरा बंद हो गया था तो मैंने ऐड कर लिया। अब हमें चाहिए होगा Aloe Vera जेल, आपको मार्केट का ऐड करना है ताकि आप इस सीरम को स्टोर कर सके। तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। जब तक मिक्स करते हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेगा ताकि नई आने वाली वीडियोस की भी आपको नोटिफिकेशन मिल सके। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको बहुत सारा लाइक करेगा और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। जिस तरह से हमारे फ़ैन ने ईमेल करके आप दोस्तों के साथ इसको शेयर किया इस्तेमाल करने के बाद, इसी तरह से आप इसे दूसरों तक ज़रूर शेयर करें ताकि उनको भी इससे बहुत अच्छे रिजल्ट मिल सकें। अब यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ सिल्वर पेपर यानी कि चांदी का वर्क। चांदी का वर्क किचन में पाया जाता है, अगर नहीं भी है तो बहुत सस्ते में आपको पंसार की दुकान से या जनरल स्टोर से मिल जाता है। पेपर में ही इसे अच्छे से पाउडर बना लीजिए, हाथ की मदद से ऐड करेंगे तो ये मिक्स भी नहीं होगा और हाथों से चिपक जाएगा। अच्छे से मिक्स करें। अब मैं यहाँ पे आपको बता दूं ये टोटली ऑप्शनल, आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इसे चेहरे के ऊपर अप्लाई करेंगे तो इससे आपके सीरम की लुक भी बहुत अच्छी आएगी और चेहरे के ऊपर लगा हुआ भी बहुत प्यारा दिखाई देगा और चमक भी चेहरे के ऊपर बहुत अच्छी आएगी। रात सोने से पहले थोड़ा सा इस सीरम को आपने लेना है और अपने चेहरे के ऊपर अप्लाई कर देना। साथ ही साथ मैं बता दूं कि इससे चेहरे के ऊपर चिपचिपाहट बिल्कुल नहीं होगी और ये अच्छे से आपकी स्किन के अंदर अब्जॉर्ब हो जाएगा। अच्छे तरीके से अप्लाई करें। साथ ही साथ आप इसे अपने हाथों पे, अपने पैरों पे, बॉडी के डार्क एरियाज पर भी अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि ये आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देता है। हंड्रेड परसेंट नेचुरल ये रेमेडी है। अच्छे से आपने इसे स्किन के अंदर जज़ब करके सारी रात के लिए छोड़ देना है।
नेक्स्ट मॉर्निंग में उठ के आप अपने चेहरे को वॉश कर लीजिए। आपको चंद ही दिन के इस्तेमाल से बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे और आप अपनी स्किन को ग्लास स्किन में देख पाएंगे जिस तरीके से आपके तसव्वुर करती है। इस सीरम को स्टोर करके रख सकते हैं पंद्रह से बीस दिन के लिए। उसके बाद आप इसको न्यू बना सकते हैं। मेल एंड फीमेल दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं। छोटी और बड़ी उम्र की लड़कियां और औरतें सभी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलेंगे हम अपने आज के लेसन की तरफ और लेसन में आपको सिर्फ इतना कहना चाहेंगे कि सच्चे दोस्त खुशियों में जीनत और परेशानियों में सहारा होते हैं। अपना ढेर सारा ख्याल रखिए। इंशाल्लाह मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, आबाद रहिए, हंसते मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए Saba G Health & Beauty Tips। अल्लाह हाफिज़।